Hello Friends, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज यूज़ करेंगे पुरानी टेबल मैट को, जो कि ख़राब हो गई है, बीच से भी थोड़ा फट गया है और कॉर्नर पे भी। तो इसको बहुत अच्छा यूज़ करेंगे और ऐसा बनाएंगे जो कि हम डेली लाइफ में यूज़ कर सकें और इसको बनाना भी आसान होगा, यूज़ करना भी आसान होगा और आप इसको ना कई तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो। तो ना ये बैग है ना ये ऑर्गेनाइज़र है, पर हाँ जो भी बनेगा बहुत ही प्यारा सा बनेगा। तो देखिए यहाँ भी ख़राब हो चुका है, बीच में भी ख़राब हो चुका है। तो क्या करेंगे, पहले जो सेपरेट पार्ट है इसको कट कर लेंगे। देखिए बीच में बिल्कुल सही है और जो ये बॉर्डर वाला पार्ट है ये बेकार हो चुका है। तो देखिए मेरा कॉर्नर पे फटा हुआ है और बीच में फटा हुआ है। तो जो बिल्कुल सेंटर पे आप देख रहे हो ना वाइट वाला पोर्शन डिज़ाइन वाला, इसको कट करके निकाल लेना है। इतना मैं कट कर लूँगी पूरा और इसको सेपरेट निकाल लूँगी। जो आप कॉर्नर देख रहे हो इसको भी मैं इसमें ऐड रखती, पर कॉर्नर चार से बने हैं तो एक तो वैसे भी ख़राब हो चुका है, तो तीन से तो बन नहीं पाएगा। तो क्या करेंगे, पहले सेपरेट ऐसे कट कर लेंगे। तो यहाँ मैंने इस तरीके से इसको कट कर लिया। ये मैंने कट कर लिया है पूरा। देखिए बॉर्डर अलग कर लिया है और बीच वाले पार्ट को अलग कर लिया है। इस जो ये बॉर्डर देख रहे हो ना आप, इसमें भी कहीं कहीं कुछ ख़राब है, तो जैसा भी है इसी में मैनेज करेंगे। पहले स्ट्रिप को ज्वाइन करेंगे। देखिए डिज़ाइन भी हमारा ख़राब नहीं होना चाहिए, जो डिज़ाइन का सीक्वेंस है वो भी बना रहे। तो देखिए किस तरीके से ज्वाइन करना है, जैसे आप देख लो जैसी बेल बनी हुई है इसमें। बस आपको एक जॉइंट ऐसा लगाना है कि ये जो अपना सीक्वेंस है ये ख़राब नहीं होना चाहिए, ताकि देखने में ख़राब ना लगे और आपका जो भी बने वो देखने में अच्छा लगे। तो देखिए एक लंबी स्ट्रिप इसमें लग जाएगी, एक लंबी ऊपर लग जाएगी, तो साइडों से थोड़ा बहुत कम पड़ेगा ही, तो मैंने साइड वाले हटा दिए और ये लंबे वाले दोनों को ज्वाइन कर लिया। तो सिंपल सिलाई लगानी थी तो इसको स्टिच कर लिया मैंने। अब लिया है पुरानी बेडशीट, बहुत कलरफुल नहीं है, कॉटन की बेडशीट रखी थी और ये है प्लास्टिक की पॉलीथीन। अब ये पॉलीथीन आपको कहाँ मिलेगी, आपको स्टेशनरी शॉप पे मिल जाएगी या फिर हार्डवेयर शॉप पे। ये वाली पॉलीथीन नहीं है जो बैग या ऑर्गेनाइज़र में लगती है, बिल्कुल सॉफ्ट वाली है जिससे बच्चों की बेबी शीट वगैरह बनती है। और ऊपर से मैंने वही अपना टेबल मैट लगा लिया है। अब चारों तरफ से इसको पिन अप कर लेंगे और पिन अप करने के बाद एक सिलाई से आप चाहो तो फिक्स कर लो इसको। देखिए बॉर्डर कैसे बनाएंगे, ऊपर अंदर वाले को, जो नीचे वाला था इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और ऊपर वाले को इसके बराबर पूरे पे सिलाई लगाना है। तो ये बात थी इस वाले साइड की। अब इधर किनारे पे क्या करना है, किनारे पे देखिए हमारा अंदर तरफ फोल्ड होगा क्योंकि इसमें धागे रेशे दिख रहे हैं। ऊपर तो हमारा बॉर्डर है तो इसको आप नहीं भी फोल्ड करोगे तो भी चलेगा। देखिए मैंने फिनिशिंग से इस पूरे को स्टिच कर लिया है और हमारा एक पूरा ये रेक्टेंगल पीस आ गया और ये बहुत फिनिशिंग से स्टिच हुआ है। देखिए अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है दोनों साइड से। साड़ी की लेस रखी है मेरे पास, पुरानी साड़ी की लेस बची है जो कि बहुत ही परफेक्टली मैच हो रही है इसके साथ। अब इसको लगा लेंगे यहाँ पे जहाँ पे बॉर्डर को ज्वाइन किया था। इससे क्या फ़ायदा होगा, जॉइंट तो हमारा छुप ही जाएगा, एक और भी थोड़ा सा खूबसूरत बन जाएगा।
तो इस तरीके से देखिए लेस को अटैच कर लेना है ऊपर के साइड भी और नीचे जहाँ पे रखा है वहाँ भी। सिंपल सिलाई लगा के स्टिच करना है बस। और देखिए अच्छा खासा इसमें वॉल्यूम आ गया है। जो मैंने शीट लगाई है प्लास्टिक वाली और नीचे जो लगाया है बेडशीट, तो इसमें अच्छा खासा एक वॉल्यूम आ गया है, वेट आ गया है, ठीक। और ये जो लेस लगाया है इससे भी खूबसूरती बढ़ गई है, थोड़ा सा डिफरेंस आ ही गया है।
तो हमारा ये इजी सा डीआईवाई बिल्कुल रेडी हो चुका है और मैं इसको यूज़ करूँगी एज अ दस्तरखान के तरीके। हर साल त्योहारों पे तो आता ही है, ईद पे तो हम लाते ही लाते हैं। तो अगर आपके पास इस तरीके का टेबल मैट है या किसी और तरीके का, तो आप उसको ना वाटरप्रूफ बना सकते हो। बच्चे खाना खाते हो तो अक्सर कुछ ना कुछ गिर जाता है और मतलब दस्तरखान की बात ही अलग हो जाती है। तो आप इस तरीके से बनाओ, रेडीमेड भी ऐसे ही मिलते हैं और हर साल त्योहारों पे तो आना ही होता है मेहमानों के लिए अलग-अलग तरीके के। तो अगर टेबल मैट है तो आप इस तरीके से ट्राई कर सकते हो, फ्रिज के टॉप पे इसको यूज़ कर सकते हो या फिर टेबल पे ही लगा सकते हो फिर से। पर क्या है, मेरे टेबल का साइज़ थोड़ा बड़ा है और ये अब छोटा हो गया है कट करने के बाद। तो यहाँ पर मैंने कुछ प्लेट्स वगैरह लगा ली है ताकि बिल्कुल दस्तरखान वाली वाइब आए। तो इतना बड़ा साइज़ है कि चार लोग आराम से खाना खा लेंगे और यकीन मानिए ये इतना अच्छा बना है, बहुत ही सुंदर लग रहा है और आपके डेली लाइफ में बहुत यूज़ आने वाला है। बहुत ही सिंपल तरीका है बनाने का। अगर आपके पास शीट नहीं है तो इसका एक ऑप्शन दे रही हूँ मैं, जो फ्लिपकार्ट वगैरह पे आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो ना, तो प्लास्टिक की जो पॉलीथीन आती ग्रे वाली, आप इसको भी ज्वाइन करके इसमें लगा सकते हो वाटरप्रूफ बनाने के लिए, वरना ये आप ऐसे भी बना सकते हो। आई होप मेरा सिंपल सा ये डीआईवाई पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आ जाए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। Thank you.